सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी की कक्षा में हिंदी में मात्राओं का ज्ञान करेंगे। सबसे पहले हम मात्राओं की पहचान करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं, सबसे पहला स्वर आता है अ। अ की मात्रा नहीं होती, उसका उच्चारण अ के रूप में प्रत्येक मात्रा रहित वर्णों में होता है। ये है आ की मात्रा। अ के साथ जब हम आ की मात्रा लगाते हैं तो ये बन जाता है आ। ये है ई की मात्रा, यानी कि छोटी ई की मात्रा। ये है ई की मात्रा, यानी कि बड़ी ई की मात्रा। यह है उ की मात्रा, छोटा उ की, बड़े उ की मात्रा। तो आज हम आ, ई और ई, छोटा उ और बड़ा उ की मात्रा का ज्ञान करेंगे। चलिए हम आ की मात्रा के शब्दों का उच्चारण करना सीखते हैं और आप भी साथ साथ में उच्चारण करें। सबसे पहला शब्द आ आ की मात्रा म, आम, छ, आ की मात्रा त, आ की मात्रा छाता, त, आ की मात्रा ल, आ की मात्रा ताला, ल, त, आ लता, ग, ल, आ गला, घ, आ, स घास, न, आ न, आ नाना, ज, आ, ल जाल, म, आ, ल, आ माला, भ, आ, ल, आ भाला, ज, ह, आ, ज जहाज, त, ब, ल, आ तबला, म, स, आ, ल, आ मसाला, ब, आ, द, ल बादल, प, आ, ग, ल पागल, म, क, आ, न मकान, क, म, र, आ कमरा, च, आ, द, र चादर, च, आ, व, ल चावल, ब, ह, आ, न, आ बहाना, अ, ख, ब, आर अखबार, स, म, आ, च, आ, र समाचार, प, आ, ठ, श, आ, ल, आ पाठशाला, तलवार। तो इस तरह से हम आ की मात्रा को जोड़कर शब्दों का सही प्रकार से उच्चारण करेंगे।
चलिए बच्चों, अब हम आ की मात्रा वाले शब्दों से बने वाक्य पढ़ते हैं। सपना जाकर अखबार पढ़, आसमान पर बादल छाए, बाहर जाकर गमला ला, बाजार जाकर टमाटर ला, पाठशाला जाकर पढ़, हाथ साफ कर खाना खा, छाता उठाकर गाना गा, सबका आदर कर, भावना सबका कहना मान, जहाज पर जाकर भाला ला, राम खाट बाहर कर, तारा दाल बनाकर रख। तो ये थे आ की मात्रा वाले शब्दों से बने वाक्य। अब हम ई की मात्रा का उच्चारण करना सीखते हैं, यानी कि छोटी ई की मात्रा। देखिए, जब हम किसी शब्द में छोटी ई की मात्रा लगाते हैं तो उसका उच्चारण कम, उससे कम ध्वनि निकलती है ई, छोटी ई की मात्रा में। जैसे कि द छोटी ई की मात्रा ल, दिल, यानी कि अगर हम इसमें बड़ी ई की मात्रा लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? दील। तो हम दील नहीं बोलते, दिल अशुद्ध शब्द हो जाएगा, तो हम इसको दिल बोलते हैं। इसका सही उच्चारण है दिल। तो सही मात्रा इसकी है दिल। तिल, पिन, दिन, बिन, चित्र, मित्र, जिला, खिला, पिला, किसान, निशान, विमान, सितार, डिबिया, टिकिया, तकिया, किनारा, किताब, हिसाब, किशमिश, किरमिच, रिमझिम, पिकनिक, रविवार, शनिवार, सिरफिरा, परिवार। तो इन शब्दों में छोटी ई का प्रयोग किया गया है। तो अब हम छोटी ई की मात्रा से बने कुछ वाक्यों को पढ़कर अभ्यास करते हैं। आप भी साथ साथ में पढ़कर अभ्यास कीजिए। रवि उठ, चल उठ, दिन निकल आया, दिनकर माचिस ला, टिकिया जला, शिखर मिठाई खा, किताब निकाल, हिसाब किताब लगा, मिहिर तकिया ला, कवि साइकिल चला, किताब ला, किरण कविता कह, साइकिल पर पिकनिक चल, मिहिर किशमिश खा। तो ये था छोटी ई से बने वाक्यों का उच्चारण। अब हम छोटी ई से बने कुछ वाक्यों का उच्चारण करते हैं। रवि चल उठ, दिन निकल आया, दिनकर माचिस ला, टिकिया जला, शिखर मिठाई खा, किताब निकाल, हिसाब किताब लगा, मिहिर तकिया ला, छवि साइकिल चला, किताब ला, किरण कविता कह, साइकिल पर पिकनिक चल, मिहिर किशमिश खा। छोटी ई की मात्रा के बाद अब हमारी मात्रा आती है ई की मात्रा, यानी कि बड़ी ई की मात्रा। तो जब हम बड़ी ई की मात्रा किसी शब्द में लगाते हैं तो उसका उच्चारण थोड़ा बढ़ जाता है। जैसे त में छोटी ई, बड़ी ई की मात्रा लगाएँगे तो बन जाएगा तीर। अगर हम इसी शब्द में छोटी ई की मात्रा लगाएँगे तो बन जाएगा तिर। तो अगर हम इसमें बड़ी ई की मात्रा लगाएँगे तो बनेगा तीर। कील, खीर, झील, घड़ी, चाबी, पानी, हाथी, राखी, साथी, नीली, पीली, ढीली, गीली, तीली, लकड़ी, मकड़ी, पगड़ी, अमीर, गरीब, चमकीली, नाशपाती, चपरासी, मखमली, सुरमई, नमकीन, महारानी, राजरानी। तो आपने जैसे इन शब्दों को पढ़ा और आपने जाना कि इसमें अगर बड़ी ई की मात्रा है तो हम उच्चारण के समय भी बड़ी ई में ध्वनि ज़्यादा आएगी और छोटी ई की मात्रा में ध्वनि कम आएगी। चलिए अब छोटे ऊ की मात्रा का उच्चारण करना सीखते हैं। सुख, दुख, मुख, सुन, बुन, धुन, कुल, पुल, गुल, बुढ़िया, कुटिया, लुटिया, कछुआ, बटुआ, मथुरा, सुनार, लुहार, फुहारा, गुलगुला, खुट खुट, ठुक ठुक, टुन टुन, झुन झुन, चुन मुन। तो जैसे कि आपने इनका उच्चारण करते हुए ध्यान में रखा कि जो हम उ की मात्रा का उच्चारण कर रहे हैं, ध्वनि है जो, वो कम लग रही है। जैसे कि छोटी ई की मात्रा में उसी तरह से छोटे ऊ की मात्रा में ध्वनि कम निकलती है।
अब हम बड़े ऊ की मात्रा का उच्चारण करते हैं। धूप, सूट, फूल, आलू, काजू, सूरत, रूप, बूट, धूल, कालू, बाजू, मूरत, सूप, लूट, झूल, लालू, राजू, सूरज। तो जैसे कि हमने इनका उच्चारण किया और इसमें ऊ की मात्रा जो है वो लंबी जा रही है, यानी कि जो ऊ की ध्वनि है वो ज़्यादा आ रही है। I hope आपको आ की मात्रा, ई की मात्रा, ई की मात्रा, उ की मात्रा और ऊ की मात्रा के बारे में अंतर अच्छे से समझ में आ गया होगा।